आपने RINKUSINGH को VIRATKOHLI के आसपास घूमते हुए बहुत बार देखा होगा। बहुत सारी वीडियोस वायरल हुई थी जहां RINKUSINGH VIRATKOHLI के आसपास घूमते हैं, उनसे बैट मांगने पहुंच जाते हैं, कहते हैं कि विराट भैया आपने बैट दिया था ना, वो टूट गया है मेरा, तो दूसरा दे दो। ऐसी बहुत सारी वीडियोस वायरल होती हैं जब Rinku विराट के पास जाते हैं और एक नया बैट मांगते हैं। वो सबने देखी, आपने भी देखी होगी। लेकिन ये किसने सोचा था कि RINKUSINGH VIRATKOHLI के पीछे पीछे जाकर RCB तक पहुंच जाएंगे या RCB पहुंचने की तैयारी कर रहे हैं? नहीं, ये एक्चुअली सच बात है। अभी रिसेंटली एक इंटरव्यू में जब RINKUSINGH से पूछा गया कि मान लीजिए मान लीजिए IPL ऑक्शन आने वाली है, अगर KKR की टीम आपको रिटेन नहीं करती तो ऐसी कौन सी टीम है जहां पर आप जाना चाहेंगे और वहां जाकर खेलना चाहेंगे? अब देखिए, ये एक ऐसा सवाल है, एक ट्रिकी सा सवाल है। जब भी किसी यंगस्टर से पूछा जाता है तो वो अवॉइड कर देता है, या तो अवॉइड कर देता है या थोड़ा घुमा फिरा कर जवाब देता है। लेकिन RINKUSINGH बीइंग RINKUSINGH, उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। सीधे तौर पर उन्होंने जवाब दिया कि भाई देखो, अगर KKR ने रिटेन नहीं किया तो मैं जाना चाहता हूं RCB में, और उसका रीजन भी बताया। RINKUSINGH ने कहा कि मैं RCB जाकर खेलना चाहता हूं क्योंकि वहां विराट भैया हैं। और फिर लोगों ने कहा कि यार RINKUSINGH क्या प्लेयर है यार, मतलब एक ही तो दिल है, कितनी बार जीतोगे? कभी कह देते हैं कि भाई मुझे 55 लाख मिलते हैं तो बहुत हैं, भगवान जितना देता है आपको खुश रहना चाहिए, क्योंकि एक टाइम था जब मुझे इतने भी नहीं मिलते थे, तो आज 55 लाख मिल रहे हैं वो भी बहुत हैं। फिर विराट के पीछे पहुंच जाते हैं बैट मांगने के लिए। ऑल्दो RINKUSINGH अब बहुत बड़े प्लेयर बन चुके हैं, KKR के लिए खेल रहे हैं, इंडिया के लिए डेब्यू कर चुके हैं, बहुत बड़े प्लेयर हैं। ऐसा नहीं है कि वो बैट जाकर ले नहीं सकते या उनके पास बैट्स नहीं होंगे, लेकिन वो विराट भैया से बैट मांगने का मजा अलग है। विराट भैया जो बैट देते हैं वो बहुत अच्छा बैट है, वो लकी बैट है RINKUSINGH के लिए। तो उनके पीछे पीछे पहुंच जाते हैं बैट मांगने के लिए। और अब जब पूछा गया कि भाई आप किस टीम के लिए खेलना चाहेंगे, अगर KKR रिटेन नहीं करती है तो कहां जाकर खेलेंगे, तो उसका भी बहुत अच्छे से जवाब दिया। उन्होंने कहा कि RCB जाकर खेलूंगा क्योंकि वहां विराट भैया। खैर, इसके आगे वो जो बैट वाला इंसिडेंट था उसको लेकर भी सवाल पूछा गया। उनसे पूछा गया कि आप विराट भैया के पास गए, आपने बड़ी कोशिश की और आपको नया बैट मिला भी, वो पूरा इंसिडेंट क्या था बताइए जरा। तो RINKUSINGH ने बताया कि विराट भैया ने मुझे एक बैट दिया था, बहुत पहले दिया था, लेकिन वो टूट गया मुझसे, तो मैंने उनसे दूसरा मांगा। हाँ, उन्होंने ज़्यादा मना नहीं किया मुझे, वो सीधा मैं गया और उन्होंने मुझे नया बैट दे दिया। वैसे वीडियो में हमने देखा था कि कितना स्ट्रगल किया उन्होंने, बार बार आगे पीछे घूमते थे, तब जाकर विराट ने बैट दिया था। लेकिन ये रिस्पेक्ट है, आ, ये बैट को लेकर वो स्पेशल बैट वाली फीलिंग, क्योंकि वो VIRATKOHLI ने दिया था, ये सब दिखाता है कि यार RINKUSINGH का जो दिल है ना वो बड़ा साफ है। जिस लेवल का ये क्रिकेटर है, जितना बेहतरीन ये क्रिकेटर है, उतना ही दिल RINKUSINGH का साफ है। और ये भी बात साफ हो गई कि RINKUSINGH भाई RCB के लिए खेलना चाहते हैं। अब जब ये खबर सोशल मीडिया पे पहुंचती है और ये जो इंटरव्यू है RINKUSINGH का वो सोशल मीडिया पे आता है, तो लोग कहते हैं देखो यार आजकल क्या होता है कि जो 90% यंगस्टर्स हैं, जो यंग प्लेयर्स हैं, जो कि नए प्लेयर्स हैं या फिर इवन जो फॉरेन प्लेयर्स हैं, वो सिर्फ RCB में जाना चाहते हैं और उसके पीछे सिर्फ एक सीधी सी वजह है और वो है VIRATKOHLI. और ये एक्चुअली में सही बात है। ऐसे बहुत सारे यंगस्टर्स हैं, बहुत सारे फॉरेन प्लेयर्स हैं जो अपनी इच्छा जाहिर कर चुके हैं कि वो RCB में जाना चाहते हैं सिर्फ VIRATKOHLI की वजह से। अब RINKUSINGH के आईपीएल करियर की बात कर लें तो 2018 वो साल था जब उन्होंने आईपीएल में डेब्यू किया था KKR के लिए। तब से 5 साल हो चुके हैं और हर सीजन उन्होंने KKR के लिए खेला है।
कई बार सवाल उठा कि यार RINKUSINGH आज इतने बड़े क्रिकेटर बन चुके हैं, इंडिया के लिए डेब्यू कर चुके हैं, अच्छे फिनिशर हैं, अच्छी बैटिंग करते हैं, अच्छी फील्डिंग करते हैं, लेकिन जब आईपीएल की बारी आती है तो सिर्फ पचपन लाख मिलते हैं। उसको लेकर भी कहा था कि यार उसका गम नहीं है उन्हें, उन्हें पता है कि वो स्ट्रगल से जो गुजर कर आए हैं। जब एक टाइम था जब पचपन लाख भी नहीं होते थे या पाँच दस रुपए का स्ट्रगल होता था, आज पचपन लाख मिल रहे हैं, वो भी बहुत बड़ी बात है। ये स्टेटमेंट RINKUSINGH ने दिया था। लेकिन अब उम्मीद है कि RINKUSINGH इस साल आईपीएल में करोड़पति बनने वाले हैं, क्योंकि देखिए अगर रिटेन होते हैं तो वो जो प्राइस ब्रैकेट है वो करोड़ का ही होगा, तो आप करोड़ में रिटेन होंगे, और नहीं होते हैं ऑक्शन में जाते हैं तो करोड़ तो वैसे ही कंफर्म है, Rinku को भला करोड़ कैसे नहीं मिलेंगे। लेकिन RINKUSINGH ने KKR की टेंशन बढ़ा दी है, क्योंकि अब KKR के लिए आसान नहीं होगा ये रिटेंशन की लिस्ट ढूंढना, क्योंकि KKR के पास एक से बढ़कर एक मैच विनर्स हैं जिन्हें वो रिटेन करना चाहेंगे। सोचिए इस टीम के पास आंड्रे रसल और सुनील नरेन जैसे दो ऑलराउंडर्स हैं जिस पर इस टीम को सबसे ज्यादा भरोसा है। फिर इस टीम के पास श्रेयस अय्यर जैसा कैप्टन है जिसने आपको टाइटल जिताया। इस टीम के पास मिचेल स्टार्क जैसा मैच विनर है जो लास्ट ईयर आपको दोनों नॉकआउट जिता कर आया है। इसके बाद इस टीम के पास वेंकटेश अय्यर हैं, इस टीम के पास हर्षित राणा है, वरुण चक्रवर्ती हैं, मतलब मैच विनर्स की पूरी भरमार है। फिल सॉल्ट भी इसी टीम में है। अब आप रिटेन इतने प्लेयर्स को तो नहीं कर पाएंगे ना, आप रिटेन पांच छह प्लेयर्स को कर पाएंगे मैक्सिमम। तो फिर यह सवाल उठता है कि RINKUSINGH को अगर KKR रिटेन नहीं करती है तो वो कहां जाएंगे? तो उन्होंने तो बता दिया कि वो RCB में जाएंगे क्योंकि वहां पर VIRATKOHLI है। खैर आप बताइए आपको क्या लगता है कि क्या RINKUSINGH IPL ऑक्शन में जाते हैं तो क्या RCB उन्हें खरीदेगी? और RCB या फिर कोई भी टीम अगर RINKUSINGH को खरीदती है तो उनका प्राइस कितना होना चाहिए, कितने पैसे मिलने चाहिए RINKUSINGH को? आप बताइए कमेंट सेक्शन में। और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर लें।